Hello everyone, I am Ridhirani, watching Sky is the limit. So आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। आज बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे nad के बारे में, मतलब National Academic Depository के बारे में। सो बहुत सारा वीडियो मैंने ऑलरेडी nad के बारे में छोड़ के रखा है, 2-3 होगा शायद, तो देख लेना वो वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है। तो इस वीडियो में एक्चुअली हम लोग डिस्कस करेंगे nad का QNA, मतलब बहुत सारा क्वेश्चन आप लोगों ने किया था तो उसका ही आंसर देंगे आज इस वीडियो में। तो अगर आप makaut स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, और अगर आप makaut स्टूडेंट नहीं भी है तो भी ये वीडियो देखिए, क्योंकि ये वीडियो में आपको पता चलेगा nad के बारे में हर एक इंफॉर्मेशन जो आपको जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हैं तो प्लीज़ वीडियो को शेयर एंड लाइक कर देना, और अगर मेरे वीडियो को नया देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल में आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो सभी क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिख के रखा है एक नोट पे, तो मैं देख के आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिए, हर एक क्वेश्चन का आंसर आपको आज मिल जाएगा। तो nad के बारे में हर एक चीज़ आपका क्लियर हो जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, is nad safe, मतलब nad क्या सेफ है? तो बिल्कुल जी हाँ दोस्तों, nad सेफ है। ये देखिए यहाँ पे एक चीज आपको दिख रहा होगा, इस चीज में आप देख सकते हैं, ये जब आप रजिस्टर करेंगे आधार से हो विदाउट आधार से हो, तो nad की तरफ से एक SMS आएगा, वहां से ही मैंने कट किया ये वाला पेज। तो यहाँ पे बोला गया है nad is safe, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, nad बिल्कुल आपके लिए सेफ है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्या nad इंपॉर्टेंट है makaut स्टूडेंट्स के लिए, जो क्वेश्चन आज का मेन टॉपिक है। जी हाँ दोस्तों, makaut का जो स्टूडेंट्स है वो बीसीए हो सकता है, बीबीए हो सकता है, बीटेक हो सकता है, हर एक स्टूडेंट के लिए nad बिल्कुल मैंडेटरी है। क्यों है? क्योंकि ये सब कोर्स ग्रेजुएशन कोर्स है। तो ग्रेजुएशन हर एक कोर्स के लिए nad ने बोला है कि makaut हो और कोई भी अदर यूनिवर्सिटी हो, ग्रेजुएशन अगर आप कर रहे हैं या फिर ग्रेजुएट इस साल हो गए हैं, तो सभी के लिए nad बहुत इंपॉर्टेंट है। nad ID create आपको करना पड़ेगा। तो ये हो गया सेकंड क्वेश्चन का आंसर। थर्ड क्वेश्चन ये है, कैसे आपको nad ID create करना है। तो इसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो छोड़ के रखा है विदाउट आधार विद आधार, तो कैसे आप करना चाहते हैं, यहाँ पे विद आधार कैसे आपको करना है वो आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे आई टैब आएगा, वहां पे जाके आप देख सकते हैं। तो नेक्स्ट बोला गया है why we have to create NAD ID, क्यों हम लोगों को nad ID create करना है। देखिए nad ID आपको बनाना है आपके फायदे के लिए, क्योंकि डिजिटल इंडिया का एक नया मोटिव है nad ID, जो आपका हर एक इंफॉर्मेशन, सर्टिफिकेट हो सकता है, मार्कशीट हो सकता है, कुछ भी चीज हो सकता है, वो अपलोड रहेगा आपका nad ID में। तो अगर किसी सर्टिफिकेट इंपॉर्टेंट जो आपका है तो वो अगर गुम भी हो गया, सपोज कहाँ पे खो भी गया, जो खोना नहीं चाहिए बिल्कुल, वो अलग बात है, तो आप वो nad ID से निकाल सकते हैं। आपका हर एक इंफॉर्मेशन, कॉलेज का हो, स्कूल का हो, आप बोल सकते हैं यूनिवर्सिटी का हो, तो हर एक इंफॉर्मेशन अपलोडेड रहेगा nad ID में। तो nad ID create करना बहुत इंपॉर्टेंट है, nad ID जरूर क्रिएट कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Can I create nad ID without Aadhaar? जी हाँ दोस्तों, मैंने ऑलरेडी पहले भी बोला है कि आप विदाउट आधार भी nad ID create कर सकते हैं। तो विदाउट आधार कैसे nad ID create करना है वो जानने के लिए ये वीडियो देखते रहिए, मैं बोलता रहूंगा। तो nad ID अगर विदाउट आधार करना चाहते हैं तो देखना, मैं जब जो वीडियो मैंने बनाया है विद आधार, तो उस वीडियो में जाइए, मैंने बोला है nad ID without आधार भी कर सकते हैं आप। तो विदाउट आधार ऑप्शन में क्लिक करना है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है आपको। आधार के टाइम में जो जो फॉर्म फिलअप आपने किया था, आपका घर का डिटेल्स, आप कहाँ पे रहते हैं, आपका मम्मी का नाम, पापा का नाम, ये सब देना पड़ेगा। आपका सिग्नेचर, आपका थंब इंप्रेशन, ये सब स्कैन करना पड़ेगा, आपका फोटो स्कैन करके भेजना पड़ेगा। तो बहुत सारी चीज़ आपको करना है, लेंदी प्रोसेस है। पर अगर आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, OTP अगर आपका फ़ोन में नहीं आ रहा, तो आपको विदाउट आधार भी आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेट सर्टिफिकेट कैसे अपलोड करना है जो आपका यूनिवर्सिटी है वहां पे। तो देखिए, नेट सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना पड़ेगा आपके यूनिवर्सिटी पे। वहां पे जाके आपको एग्जाम फॉर्म में जाइए, जो makaut की यूनिवर्सिटी है, एग्जाम फॉर्म में जाके, मैं makaut के लिए बोल रहा हूँ, अदर स्टूडेंट अदर जो आपकी यूनिवर्सिटी है वहां पे जाके आप कर सकते हैं। एग्जाम फॉर्म में फिलअप करके स्टूडेंट आईडी में जाके आप कर सकते हैं। पर स्पेशली मैं makaut स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो बोल रहा हूँ। तो makaut स्टूडेंट्स के लिए आप कर सकते हैं। आपका जो ऑफिशियल वेबसाइट है makaut का, makautexam.net, वहां पे जाके आप इजीली कर सकते हैं। जो आपका एग्जाम फॉर्म है वहां पे जाइए, फिर स्टूडेंट आईडी में जाइए, आपका रोल नंबर एंड पासवर्ड दीजिए, फिर लॉगिन कीजिए। लॉगिन हो जाने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इजीली स्टूडेंट nad ID में जाना पड़ेगा। फिर स्टूडेंट nad ID में जाके आपको nad ID देना पड़ेगा, फिर री इंटर nad ID करना पड़ेगा। फिर आपने जो रजिस्ट्रेशन किया विद आधार विदाउट आधार, वहां पे एक प्रिंट आउट निकालना पड़ता है, तो वो प्रिंट आउट आपको अपलोड करना पड़ेगा आपका वो साइड में। तो कर देने के बाद आपको इजीली आपका nad ID upload कर देंगे आप आपका ऑफिशियल वेब पेज में, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया है कि nad ID क्या सभी के लिए है? देखिए सभी के लिए नहीं है, जो डिप्लोमा कर रहे हैं, पॉलिटेक्निक कर रहे हैं, उनके लिए nad ID बिल्कुल नहीं है। nad ID basically है जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं, मतलब BCA, BBA, BTech, BSc, इनके लिए बेसिकली है nad ID। तो अगर आपका कॉलेज अभी तक आपको nad के बारे में नहीं बोला है तो आप कॉलेज से डिस्कस कीजिए, कॉलेज से बात कीजिए कि nad ID बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। आप सभी को बोलिए nad ID create करने के लिए, क्योंकि लास्ट डेट है आपका 31/1/2020, मतलब 31/1/2020 तक आपके पास टाइम है, जनवरी के लास्ट तक। तो उसके अंदर कॉलेज को इन्फॉर्म कीजिए। अगर कॉलेज से आपको इन्फॉर्म नहीं किया गया है, क्योंकि आप अगर ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आपके लिए nad बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये आपका प्लेसमेंट के टाइम में, आपका जॉब के टाइम में आपको बहुत हेल्प भी करेगा, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक चीज बोला गया, कैसे अगर कोई भी क्वेरीज है तो कैसे आप मतलब nad के साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। तो जी हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं ये nad ID में अब मैं जाके यहाँ पे कट करके पेस्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आप दिल्ली से हैं तो आपको नंबर दिया है, अगर आप कोलकाता से हैं तो आपका नंबर दिया है, अगर आप हैदराबाद, पुणे, कोची, कहाँ कहीं से भी है तो आपको नंबर दिया है। उस नंबर से आप जहाँ पे रहते हैं वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पे। अगर सपोज दिल्ली का है तो दिल्ली से कांटेक्ट कर सकते हैं, कोलकाता से है तो कोलकाता का कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, वहां से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आपका हर एक डाउट क्लियर हो गया। अगर कोई भी और भी डाउट है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं ट्राई करूंगा आप लोगों का आंसर देने का। तो वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके मत बताना, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर मस्ट करना क्योंकि शेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब मस्ट कर लेना क्योंकि ऐसे बहुत interesting updates and important updates इस चैनल में आपको मिलते रहेंगे। चैनल का नाम क्या है, Sky Is The Limit, जरूर याद रखना, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नए वीडियो के साथ फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए बाय बाय।